Namaste friends, मैं Dr.Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का टॉपिक है नेज़ल पॉलिप मीन्स नाक के मस्से। आज हम चर्चा करने वाले हैं कि ये नाक के मस्से हमें बार-बार क्यों हो जाते हैं, इनके सिम्टम्स क्या होते हैं, सर्जरी का नाक के मस्सों में क्या स्कोप है और इसका Homeopathic treatment, और हम क्या-क्या प्रिकॉशन ले सकते हैं कि नाक के मस्से हमें रिपीट ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी हम यह समझते हैं कि नाक के मस्से होते क्या हैं। एक्चुअली नाक के मस्से हमारे नाक और साइनस की अंदर की लेयर मीन्स म्यूकस मेम्ब्रेन में डेवलप हो जाते हैं। ये कुछ अंगूर की तरह दिखते हैं, इनकी कंसिस्टेंसी भी सॉफ्ट होती है। जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं तो ये नाक के नॉस्ट्रल से बाहर से भी दिखना शुरू हो जाते हैं। ये कैंसर्स नहीं होते हैं, ये दोनों नाक में भी हो सकते हैं और कभी-कभी एक नाक में भी होते हैं। इनके यदि नंबर्स की बात करूं तो कभी-कभी किसी को एक भी होता है और किसी-किसी को एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। अब हम चर्चा करेंगे कि इन नाक के मस्से या नेज़ल पॉलिप के पीछे इसके होने की पैथोलॉजी क्या होती है। इसमें हम ऐसे समझते हैं कि नाक के मस्से एक्चुअली उन लोगों को ज़्यादा होते हैं जिनको एलर्जिक इन्फेक्शन जल्दी जल्दी बार बार होता है। एलर्जिक इन्फेक्शन में धूल के कण की एलर्जी या फिर किसी एनिमल के स्किन की एलर्जी, फंगस की एलर्जी आदि कुछ भी हो सकती है। इसमें होता क्या है, जब, अ, एलर्जी होती है तो म्यूकस मेम्ब्रेन इरिटेट होती है और ज़्यादा म्यूकस सिक्रेट करना शुरू कर देती है, जिससे वहाँ पर सूजन आ जाती है, वहाँ पे ग्रोथ हो जाती है। उस ग्रोथ को हम मस्से कहते हैं। जब ये मस्से इतने बड़े हो जाते हैं कि नेज़ल नाक के अंदर के रास्ते को बंद करने लगते हैं तो इसको हम फुल्ली फॉर्म नेज़ल पॉलिप कहेंगे, जो सांस लेने में भी तकलीफ दे सकता है। इसलिए इन मस्सों के, इन nasal polyps के मेन कारण एलर्जिक राइनाइटिस, साइनोसाइटिस और अस्थमा हो सकते हैं। अब हम नेज़ल पॉलिप के सिम्टम्स या लक्षणों के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें सबसे पहला सिम्टम ये होता है और बहुत कॉमन सिम्टम भी है कि यदि पेशेंट को नेज़ल पॉलिप हो गए हैं तो नाक का रास्ता बंद हो जाता है, पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इसी में नंबर दो ये होता है कि पेशेंट को लॉस ऑफ स्मेल का भी सिम्टम वो देता है, मीन्स उसकी सूंघने की क्षमता कम हो जाती है और इसके साथ साथ पेशेंट को खाने के टेस्ट भी कम आने लगता है। इसी में हम और आगे बढ़ते हैं तो पेशेंट को इस नेज़ल ब्लॉक के कारण या ऑब्स्ट्रक्शन के कारण खर्राटों की समस्या भी शुरू हो जाती है।
इसमें नाक के अंदर की लेयर में सूजन आ जाती है, जिससे वहाँ इरिटेशन होता है, इसलिए नाक और नाक के आसपास के हिस्से में पेशेंट को पेन फील होता है। इसमें एक सिम्टम और देखा गया है कि जब नाक बंद हो जाएगी तो पेशेंट को पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग की फीलिंग होती है। मीन्स उसको ऐसा लगता है कि उसका नाक का जो बलगम है या जो नेज़ल डिस्चार्ज है वो नाक के पीछे के रास्ते से मुंह में उतर रहा है। इसको हम पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग कहते हैं। Nasal polyp में एक और बहुत कॉमन चीज़ देखी गई है कि यदि किसी पेशेंट को इन्फेक्शन के कारण नाक के मस्से हो गए हैं तो बाद में उन्हीं नाक के मस्सों के कारण रीअकर हो जाता है इन्फेक्शन। इस तरह से यह वाइस वर्सा चलता रहता है, इसलिए भी पेशेंट की कंप्लेंट धीरे धीरे बढ़ने लगती है। और यदि पेशेंट को अस्थमा है, साथ में साइनोसाइटिस है, तो पेशेंट का केस कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। दोस्तों, Nasal polyp के केस में प्रिवेंशन का या उसकी रोकथाम का बहुत बड़ा रोल है। हम लगभग 50 टू 60 परसेंट यदि प्रिवेंशन कर लेते हैं तो Nasal polyp को रोक सकते हैं। इसमें नंबर वन ये है कि मेंटेन द हाइजीन. दोस्तों, कोविड पैंडेमिक के बाद हमको यह तो समझ में आ ही गया है कि साफ़ सफाई रखने से हम बहुत सारे इन्फेक्शंस, बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन से बच सकते हैं। इसलिए हाथों को अच्छे से वॉश करना है या सैनिटाइज करना है। नंबर टू, इसमें ये बात होती है कि पेशेंट को टोबैको स्मोकिंग, सिगरेट स्मोकिंग नहीं करना चाहिए। नंबर तीन ये होता है कि यदि पेशेंट को एलर्जेंस की, धूल की, फंगस की यदि एलर्जी है तो उसको उनसे बचना चाहिए। और फिर भी लगता है कि वो नेजल पैसेज में एंटर गए, कर गए हैं तो स्टीम लेना बहुत ज़रूरी है। किसी एलर्जी या इन्फेक्शन से बचने के लिए मास्क भी पहन सकते हैं। और इसमें एक बहुत सीरियस चीज़ ये होती है कि यदि पेशेंट को साइनोसाइटिस या अस्थमा है तो उसका ट्रीटमेंट करना टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उसके बने रहने से पेशेंट की इम्यूनिटी कम हो जाती है और पेशेंट को बार बार रीअकर इन्फेक्शन होता है, जिससे Nasal polyp जल्दी जल्दी रीअकर होने लगते हैं। अब हम यहाँ Nasal polyp के केस में सर्जरी और homeopathy के रोल को डिस्कस करेंगे। मेरे नॉलेज के अकॉर्डिंग सर्जरी के केस में इन पॉलिप्स को कट कर दिया जाता है, तो यदि पेशेंट को फिर से इन्फेक्शन आया तो पेशेंट को पॉलिप फिर से रीअकर हो सकता है। लेकिन homeopathy यहाँ पर तीन तरह से काम करती है। नंबर वन, यदि कोई क्रोनिक बीमारी है, उसको अस्थमा है, साइनोसाइटिस है, तो उसका ट्रीटमेंट करती है। नंबर टू, यदि पेशेंट को इरिटेशन है, नाक का इन्फेक्शन है, नाक से पानी निकल रहा है, तो उसका ट्रीटमेंट करती है। और नंबर तीन, Nasal polyp, यदि पेशेंट को नाक बंद हो रही है, नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन है, तो उसका भी ट्रीटमेंट साथ में करती है। इसलिए पेशेंट को Nasal polyp फिर से रीअकर नहीं होते हैं, फिर से रिपीट नहीं होते हैं।
अब मैं यहाँ पर इसके Homeopathic treatment के बारे में डिस्कस करूँगी। इसमें नंबर वन पर मेडिसिन है अमोन का। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसकी नाक से पतला पानी बहुत टाइम तक निकलता रहता है और रात में उसको नाक बंद महसूस होती है और उसको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, और यदि वो झटके से नोज़ को ब्लो करता है तो नोज़ में उसको ब्लीडिंग भी हो सकती है। इसी में आगे नंबर टू मेडिसिन है लेमना माइनर। दोस्तों, पॉलिप के केस में लेमना माइनर का बहुत अच्छा रोल है। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब पेशेंट को नाक के अंदर सूजन फील होती है, नाक में पॉलिप हो जाता है, उसके कारण पेशेंट को सांस में तकलीफ़ तो होती ही है, लेकिन साथ में उसकी स्मेल भी चली जाती है, लॉस ऑफ स्मेल हो जाता है। और कभी-कभी यदि स्मेल आती है तो नाक में से उसको गंदी स्मेल महसूस होती है, तब इस मेडिसिन का बहुत अच्छा रोल है। दोस्तों, इस सीरीज़ में तीसरी मेडिसिन है नेट्रम सल्फ। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसको बार-बार इन्फेक्शन हो रहा हो, उसको ह्यूमिड अस्थमा रहता हो और पेशेंट को छींकें आती रहती हों और साथ में कभी-कभी पतला पानी या थिक नेज़ल डिस्चार्ज भी निकलता रहता हो और पेशेंट की सारी तकलीफ़ें डैम्प वेदर के कारण बढ़ जाती हैं, तब नेट्रम सल्फ का बहुत अच्छा रोल है। इस कड़ी में चौथी मेडिसिन है एलियम सीपा। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसकी नाक के साथ साथ उसकी आंखों से भी डिस्चार्ज निकलने लगता है और उसके नाक और आँख के डिस्चार्ज के कारण उसको बहुत जलन महसूस होती है, तब इस मेडिसिन का बहुत अच्छा रोल है। इस कड़ी में लास्ट मेडिसिन है ट्यूक्रियम। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब पेशेंट को आपने सारी दवाइयाँ दे दी हैं Nasal polyp के कारण और इलाज नहीं हो पा रहा है, तो इस मेडिसिन का तब रोल बहुत अच्छा हो जाता है। जब पेशेंट को Nasal polyp के साथ साथ छींकें आ रही हों और नाक से पतला पानी या गाढ़ेपन पे डिस्चार्ज निकल रहा हो, तब ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, यदि आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपके Nasal polyp को हील करने में हेल्प करता हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.